नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, अगर आप भी Pm Kisan yojana में जुड़े हुए लाभार्थी किसान हैं तो आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कल यानी 5 अक्टूबर 2024 को माननीय प्रधानमंत्री जी Pm Kisan yojana की 18वीं किस्त दोपहर 12 बजे वाशिम महाराष्ट्र से जारी करेंगे। यानी आप सभी के बैंक अकाउंट में कल Pm Kisan yojana की 18वीं किस्त के दो हजार रुपए जमा होने वाले हैं। प्रधानमंत्री जी रिमोट का बटन दबा करके 9.4 करोड़ किसानों के खाते में यह किस्त जारी करेंगे, यानी पैसा ट्रांसफर करेंगे। तो दोस्तों, हम आप लोगों को बताना चाहते हैं कि किस्त जारी होने से ठीक एक दिन पहले, यानी कल किस्त जारी होनी है 5 अक्टूबर को, आज 4 अक्टूबर 2024 है। आज आप सभी के Status में एक और बदलाव किया गया है। जी हां दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा कि 18वीं किस्त जारी होने से ठीक पहले आप सभी के Status में प्रतिदिन बदलाव हो रहा है, कुछ ना कुछ नया अपडेट जरूर आ रहा है। आप सभी का जो Pm Kisan का Status है, अगर आप डेली चेक करेंगे तो आपको डेली वहां पर बदलाव दिखेगा। अब आज एक और नया बदलाव किया गया है आप सभी के Status में, जिसकी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। जी हां दोस्तों, अब आपको कंफर्म ये बात पता चल जाएगी कि कल जो पैसा जारी होने वाला है, कल Pm Kisan yojana की जो 18वीं किस्त जारी होने वाली है, उसका पैसा आपको कल मिलेगा या नहीं मिलेगा। जबरदस्त अपडेट आप सभी के Status में आ चुका है, उसे देखकर ही आप लोग अंदाजा लगा लेंगे कि कल आपको पैसा मिलने वाला है। तो उसकी भी जानकारी हम आपको देने वाले हैं कि कल जो किस्त जारी होनी है वो आपको मिलेगी या नहीं मिलेगी, आप उस किस्त से वंचित रहेंगे या फिर आपको पैसा मिलेगा। साथ ही आपको यह भी पता चल जाएगा कि आपको कितनी किस्तें यहां पर मिलने वाली है। अगर आपकी पिछली कई किस्तें पेंडिंग हैं तो उसका भी अंदाजा आपको लग जाएगा कि आपको सभी किस्तें एक साथ कल मिल जाएंगी या फिर आपको इंतजार करना होगा अभी और आगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें, आप लोगों को पूरी जानकारी दें उससे पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट हमेशा रहती है, वीडियो पसंद आया करे तो वीडियो को एक लाइक कर दिया करिए। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे इस channel A to Z banking information को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, आप सभी लोग अगर आज अपना Pm Kisan का बेनिफिशियरी Status ओपन करेंगे तो वहां पर आप सभी को एक नई चीज देखने को मिल जाएगी। जी हां दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा पिछले 2-3 दिनों से आप सभी के Status में एलिजिबिलिटी Status का जो ऑप्शन था उसके नीचे आ रहा होगा रीजन ऑफ इन एलिजिबिलिटी का, यानी वहां पर लिखा गया था कि आपको अपात्र क्यों किया गया है। उसमें 4-5 कॉलम दिए गए थे कि स्टाफ की पेमेंट की डेट क्या है, आपको एलिजिबल इन एलिजिबल किस लिए किया गया है, किस डेट से आपको इन एलिजिबल किया गया है, कब से आपको पैसा मिलना बंद हुआ है, उसका रीजन क्या है, सारी चीजें वहां पर थी। तो दोस्तों, वहां पर मैंने आपको बताया था कि जिन किसानों के Status में यहां पर जो कॉलम है ये फिल कर दिए जाएंगे, यानी में डेट वगैरह आ जाएगी और रीजन वगैरह आ जाएगा, इसका मतलब यह है कि आपको अपात्र किया गया है, आपको पैसा नहीं मिलेगा।
लेकिन जिन किसानों के Status में ब्लैंक पड़ा रहेगा उनको यहाँ पर पैसा मिलेगा। लेकिन दोस्तों आज फिर से एक अपडेट कर दिया गया है। अब आप लोगों को क्या करना है, अपना Pm Kisan का बेनिफिशियरी Status ओपन करना। मैं आपको बता देता हूं कैसे आपको पता चलेगा कि कल आपको पैसा मिलने वाला है या फिर नहीं मिलने वाला है। समय बहुत ही कम बचा हुआ है दोस्तों, 24 घंटे से भी कम का समय बचा हुआ है पैसा आपको मिलने में। तो दोस्तों वहां पर आपको क्या करना है, आपको सिंपली Pm Kisan लिख करके सर्च करना है। आपके सामने Pm Kisan yojana की ऑफिशियल वेबसाइट आएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, फार्मर कॉर्नर मिलेगा, फार्मर कॉर्नर में आएंगे, यहां पर आपको थर्ड नंबर पर देखना है नो your Status का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहां पर दोस्तों आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और ऊपर आप लोग देख सकते हैं नो your registration number का ऑप्शन दिखाया जा रहा है। अगर आपके पास आपका Pm Kisan का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं, आप उसे सर्च करना चाहते हैं तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, एक मोबाइल नंबर का, एक आधार नंबर का। आप चाहें तो जिस मोबाइल नंबर से आपने Pm Kisan की केवाईसी को किया था उस नंबर को डाल करके रजिस्ट्रेशन नंबर फाइंड कर सकते हैं, या फिर आप यहां पर आधार नंबर डाल करके गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, Aadhaar KYC registered mobile number पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी आप सबमिट करेंगे, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपके सामने आ जाएगा। जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा आपको यहां से बैक कर लेना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको फिर से नो your Status पर आ जाना है और यहां पर आने के बाद अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपने अभी फाइंड किया है वो यहां पर सबमिट करना है और उसके बाद नीचे कैप्चा कोड डालना होगा। नीचे कैप्चा कोड डालने के बाद आपको गेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। गेट ओटीपी पर जैसे क्लिक करेंगे फिर से केवाईसी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपका ओटीपी जाएगा चार अंकों का, वो ओटीपी आपको यहां पर सबमिट करना होगा। जैसे ही आप ओटीपी सबमिट करेंगे आपके सामने Pm Kisan का Status कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। दोस्तों आज Status में बदलाव कर दिया गया है। बदलाव क्या किया गया है कि दोस्तों यहां पर हम आपको दिखाना चाहते हैं जो एलिजिबिलिटी Status है, सबसे ऊपर पर्सनल डिटेल्स होती हैं, उन्हें मैंने ऊपर कर दिया है। उसके बाद नीचे आएंगे तो एलिजिबिलिटी Status है, जहां पर लैंड सीडिंग, ई केवाईसी और आधार बैंक अकाउंट सीडिंग, ये तीन ऑप्शन आपको दिखाए जाते हैं। अगर इन तीनों ऑप्शन में आपका ग्रीन टिक है, इसका मतलब यह है कि आपकी तरफ से कोई भी फॉर्म में कमी नहीं है, आपको पैसा मिलने वाला है। अब दोस्तों उसके नीचे दूसरा ऑप्शन आ रहा था पिछले दो तीन दिनों से, जहां पर लिखा था रीजन ऑफ इनएलिजिबिलिटी। तो जिन किसानों के Status में अभी भी लिखा हुआ है रीजन ऑफ इनएलिजिबिलिटी, उनको पैसा नहीं मिलेगा। और जिनके Status से ये ऑप्शन रिमूव हो चुका है, एलिजिबिलिटी के नीचे पेमेंट डिटेल्स आ चुकी हैं, सेवनटीन्थ इंस्टॉलमेंट, सोलहवीं इंस्टॉलमेंट, अठारहवीं इंस्टॉलमेंट, यानी जो लिस्ट है वो आपको दिख जाती है, यानी जो इंस्टॉलमेंट पेमेंट का इंस्टॉलमेंट वाला सेक्शन है वो आपको दिख रहा है। यानी सिर्फ तीन ही सेक्शन है, पर्सनल डिटेल्स का, एलिजिबिलिटी Status का और उसके नीचे पेमेंट डिटेल्स का। अगर ये तीन सेक्शन आपके Status में आ रहे हैं, इसका मतलब यह है कि कल आपको पैसा मिलेगा। लेकिन जिसके Status में चार सेक्शन आ रहे हैं, चार सेक्शन का मतलब यह है कि पहले पर्सनल डिटेल होगा, फिर एलिजिबिलिटी Status होगा, फिर रीजन ऑफ इनएलिजिबिलिटी होगा। जिसके भी Status में रीजन ऑफ इनएलिजिबिलिटी आ रहा है, भले ही वो ब्लैंक है या फिर उसमें कुछ चीज़ें फिल कर दी गई हैं, उन लोगों को पैसा नहीं मिलेगा। जिनके Status में से ये ऑप्शन रिमूव कर दिया गया है, सिर्फ एलिजिबिलिटी है और उसके नीचे पेमेंट डिटेल्स हैं, उन किसानों को कल यहाँ पर पैसा मिलने वाला है। दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे इस channel A2z Banking Information को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही कल किस्त जारी हो उस पर हम आप लोगों को लाइव पूरी चीज़ें दिखा पाएँ। इसलिए आप सभी लोग बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि जैसे ही कोई दूसरा वीडियो अपलोड करें या फिर कोई भी जरूरी अपडेट हो तो आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।